नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे AIIMS Bsc Nursing में आपके 2023 सेशन के लिए आपको कितने मार्क्स लाने हैं जिससे कि आपका सिलेक्शन हो सके, और साथ ही आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ इस बार कितनी जा सकती है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो थोड़ा लंबा जरूर होगा, आप वीडियो पूरा देखिए, कुछ ना कुछ आपको इसमें सीखने को ही मिलेगा। अगर हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए, जिससे कि आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, आप हमारे चैनल पे AIIMS Bsc Nursing या पैरामेडिकल से रिलेटेड आप प्रीवियस ईयर के 2-3 साल के या 4 साल के आप वीडियो देख सकते हैं। आपको उनसे काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। आपके जो भी डाउट हो सारे डाउट उन वीडियोज़ के माध्यम से क्लियर हो जाएगी, तो आप उन्हें ज़रूर देखिए। और इस साल के भी आपको काफ़ी सारे वीडियोज़ अवेलेबल करवा रखे हैं जो आपके सारे डाउट क्लियर कर देंगे। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि AIIMS Bsc Nursing में आपको कितना स्कोर चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, ये प्रीवियस ईयर की कट ऑफ है। तो इसमें होता क्या है दोस्तों कि आपके जो जितनी सीटें होती है उन सीटों का 4 गुना कैंडिडेट की लिस्ट निकाली जाती है। तो जो कैंडिडेट उस लिस्ट में रहते हैं, जिनके रोल नंबर उस लिस्ट में रहते हैं, केवल वही काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर पाते हैं। उनके अलावा जिनका रोल नंबर लिस्ट में नहीं रहते हैं वो काउंसलिंग में भी पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हैं। तो AIIMS के द्वारा एक मिनिमम क्राइटेरिया निर्धारित किया गया कि उतना स्कोर तो आपको करना ही होगा, अगर आप उतना नहीं कर पाएंगे तो फिर आपको काउंसलिंग पार्टिसिपेट नहीं करने दिया जाएगा। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपने जो मिनिमम क्राइटेरिया अगर फुलफिल कर लिया एंट्रेंस एग्जामिनेशन में अपना स्कोर गेन करके तो आपका काउंसलिंग में नाम आ जाएगा या आपका रोल नंबर आ जाएगा, ऐसा नहीं है। जैसे कि किसी भी इंस्टीट्यूट में आप ये मान के चलिए कि B, for example BSc nursing में आपकी टोटल सीटें हैं जनरल की, फॉर एग्जाम्पल बता रहा हूँ 100 सीट है, तो काउंसलिंग में नाम आएगा 4 गुना कैंडिडेट का, तो 400 कैंडिडेट का इसमें नाम आएगा। अब सभी का तो सिलेक्शन होगा नहीं, सिलेक्शन किन का होगा, इन 100 सीटों के लिए 100 कैंडिडेट का ही। बाकी 300 क्या करेंगे, बाकी 300 केवल काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, और अगर उनकी किस्मत अच्छी रही या उन्होंने अच्छा स्कोर गेन किया है तो फिर आपको इनमें से सीट भी है वो मिल सकती है। लेकिन 400 कैंडिडेट का रोल नंबर आता है लिस्ट में, लेकिन उनमें से भी 100 कैंडिडेट का ही सिलेक्शन हो पाता है। अब जैसे कि यहाँ पे मिनिमम क्राइटेरिया निर्धारित कर दिया गया और सभी कैंडिडेट जो चार, चार सौ कैंडिडेट सेलेक्ट किए गए हैं उन सभी के जो मार्क्स है वो 70 प्लस हैं, तो 70 प्लस वालों का ही काउंसलिंग में नाम आएगा। ऐसा नहीं है कि जैसे कि 50% क्राइटेरिया निर्धारित कर रखा तो आपने 50% स्कोर कर लिया तो आपका काउंसलिंग में नाम आ जाएगा, ऐसा नहीं होगा। 4 गुना कैंडिडेट है, जैसे 400 कैंडिडेट है उनके अधिक मार्क्स हैं तो उनको ही इसमें इंक्लूड किया जाएगा। I hope आपके ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं प्रीवियस ईयर की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रीवियस ईयर ये परसेंटेज में आपका दिया गया। परसेंटेज का मतलब ये है कि आपका जो माइनस मार्किंग है 1/3 आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी। तो माइनस मार्किंग काटने के बाद में जो 92% है ये कैंडिडेट हैं, इनकी फर्स्ट रैंक आई थी प्रीवियस ईयर की, इस बार आपकी कट ऑफ है वो हाई जाएगी। आप सभी को पता, मैंने पहले भी बता रखा है, इस बार सीटें भी आपकी इंक्रीज हुई है, वन थाउजेंड प्लस आपकी सीटें हैं और साथ ही नंबर ऑफ एप्लीकेंट है वो भी इस बार काफ़ी संख्या में फिल किए गए हैं फॉर्म भी। तो आप इससे एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार आपका कंपटीशन है वो पिछले वर्षों की अपेक्षा काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा और साल दर साल अब ये कंपटीशन है वो बढ़ता ही जाएगा, कम नहीं होगा, क्योंकि इतने वर्षों में स्टूडेंट्स को पता नहीं होता था कि AIIMS के द्वारा एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाता है। कुछ स्टूडेंट अभी भी ऐसे हैं कि जिनको ये लगता है कि AIIMS में या तो 12th के मार्क्स पे होता है एडमिशन या नीट के स्कोर के बेसिस पे होता है, जबकि ऐसा नहीं है। AIIMS खुद अपना एंट्रेंस एग्जामिनेशन है वो कंडक्ट करवाता है। तो अब साल दर साल आपका कंपटीशन वो बढ़ता ही जाएगा। आपके पास में इस साल अच्छी अपॉर्चुनिटी है, थोड़ा कम कंपटीशन है, लेकिन उतना भी कम नहीं है पिछले वर्षों की अपेक्षा। इस बार भी आपको ज़्यादा, लेकिन अगले साल आपको उससे भी ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो इस बार ही आपको अपना सिलेक्शन है वो सुनिश्चित करना है। अब जैसे कि यहाँ पे 92 परसेंटेज है, तो इसका मतलब कि इन्होंने 100 में से माइनस मार्किंग इनकी बिल्कुल भी नहीं शो हो रही है यहाँ पे, क्योंकि वन थर्ड यहाँ पे शो होती तो इनके पॉइंट में मार्क्स आते हैं यहाँ पे, जबकि माइनस मार्किंग इनकी नहीं है। तो इन्होंने नाइन्टी टू क्वेश्चन है वो बिल्कुल करेक्ट किए थे 100 में से, तब इनकी फर्स्ट रैंक आई थी। अब इस बार आपकी फर्स्ट रैंक कितने पे आ सकती है, तो इस बार लगता है कि 97 या 99 तक आपकी जो फर्स्ट रैंक है वो आ सकती है। अब बाकी आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज दिया गया, अब जहाँ पे ये कैटेगरी नहीं दे रखी है, ब्लैंक है, ये जनरल कैटेगरी के हैं, तो इनके तो ये सेकंड रैंक आई थी, इनके 91.667 इनकी इतनी परसेंटेज थी। तो मतलब कि इन्होंने अपना जो एक क्वेश्चन है वो गलत किया था, तो वन थर्ड इनकी माइनस मार्किंग हुई थी, तो इसलिए इनके पॉइंट में यहाँ पे शो हो रहे हैं। अब ये तो बात हो गई कि यहाँ फर्स्ट रैंक के लिए आपको 90 प्लस स्कोर या इस बार तो 95 प्लस स्कोर करना होगा तो ही फर्स्ट रैंक आ पाएगी। अब यहाँ पे आप रैंक देख सकते हैं कि कितनी रैंक तक के कैंडिडेट हैं उनको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने दिया गया था, तो यहाँ पे ये रैंक दी गई है। अब 1380 यूआर कैटेगरी के जिन कैंडिडेट की 1380 तक रैंक थी तो उन कैंडिडेट को इसमें सम्मिलित किया गया था। अब 1380 तक ये मत समझिए कि 1380 कैंडिडेट सेलेक्ट किए गए थे, ये जनरल की रैंक है, तो जनरल की रैंक के अंतर्गत यूआर में आपका ओबीसी भी आता है, आपका एससी एसटी भी आते हैं, तो ये सभी के अंतर्गत है। तो 1380 रैंक तक यहाँ पे फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने दिया गया था। अब इनमें सभी का तो सिलेक्शन हुआ नहीं था, चार गुना कैंडिडेट, जैसा कि मैंने बताया चार गुना कैंडिडेट को इसमें सेलेक्ट किया जाता है। अब ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए तेरह सौ छिहत्तर रैंक तक कैंडिडेट को इसमें नाम आया था। ओबीसी जो एनसीएल है, नॉन क्रिमिनल कैटेगरी, ओबीसी में दो आती है, एक क्रिमिनल जिनको रिजर्वेशन नहीं मिलता है, आप अपना सर्टिफिकेट जरूर बनवा लीजिए, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है कि कब से कब तक का वैलिड होगा।
ओबीसी एनसीएल उन्नीस सौ सत्तासी तक, ओबीसी एनसीएल फिजिकल हैंडीकैप के लिए पाँच सौ तैंतालीस तक, एससी के लिए सत्ताईस सौ इकसठ तक और एसटी के लिए सत्ता एसटी है उनको सत्ताईस सौ पच्चीस तक। तो इस रैंक तक के कैंडिडेट हैं उनको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने दिया गया था। अब काफ़ी सारे कैंडिडेट ये समझेंगे कि इन जिनका इस रैंक में नाम आया है, जिनका रोल नंबर है, तो सभी का सिलेक्शन हुआ है, तो ऐसा नहीं है। पिछले साल आपकी 966 आपकी सीटें थी, अब इस बार तो आपकी सीटें भी इंक्रीज हुई है, थाउजेंड प्लस आपकी सीटें हैं, तो कंपटीशन भी उतना ही टफ देखने को मिलेगा। तो ये तो थी आपकी पिछले साल की कट ऑफ रैंक, यहाँ पे देख सकते हैं। अब इस बार कितनी जा सकती है, तो दोस्तों इस बार कंपटीशन आपको पिछले साल की अपेक्षा, जो बिल्कुल जेन्युइन बात है, जो आपको समझनी चाहिए। काफ़ी सारे आप कमेंट्स में देखेंगे कि आप 50 मार्क्स ले आइए आपका सिलेक्शन हो जाएगा, तो इस बार इम्पॉसिबल है, ऐसा नहीं होगा। ये आपको बिल्कुल समझना होगा कि 50 मार्क्स पे आपको कोई भी AIIMS नहीं मिलेगा, कोई भी AIIMS नहीं मिलेगा। AIIMS दिल्ली में तो अगर आपको एडमिशन लेना है तो उसके लिए तो आपको अपना हाई स्कोर करना ही होगा। सिलेबस वगैरह मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है, अगर आप अच्छी मेहनत करेंगे तो ही आप अपने लिए सीट है वो आप कंफर्म कर पाएंगे। तो अब बात करते हैं कि आप अपने लिए कितना इस बार स्कोर मान के चले कि आपको AIIMS में एडमिशन मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, मैं ओवरऑल कैटेगरी का स्कोर बता रहा हूँ, जैसे कि आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको इस बार 60 प्लस स्कोर तो करना ही होगा। इसमें संभावना है कि आपका एडमिशन हो सकता है, कंफर्म नहीं है कि आप 60 प्लस स्कोर करने के बाद में भी आपका एडमिशन हो जाए। ये तो मिनिमम आपको अब की बार करना ही होगा। अगर इतना नहीं कर पाते हैं तो मेरे को नहीं लगता कि आपका काउंसलिंग की जो लिस्ट जारी की जाती है उसमें भी आप पार्टिसिपेट कर पाएंगे। अब AIIMS दिल्ली की बात करें कि AIIMS दिल्ली में इस बार कितने स्कोर पे होगा, तो पिछली बार जो आपका स्कोर था वो था आपका 77 प्लस आपका स्कोर था। तो 77 प्लस स्कोर जिन्होंने गेन किया था ऑलमोस्ट सभी कैंडिडेट का उसमें सिलेक्शन हो गया था। लेकिन इस बार आपका 85 प्लस स्कोर AIIMS दिल्ली के लिए आपको करना होगा। बी एससी नर्सिंग की बात कर रहा हूँ मैं, 100 में से 85 प्लस। नेगेटिव मार्किंग से आपको बचना है, वन थर्ड आपकी नेगेटिव मार्किंग रहती है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। AIIMS दिल्ली में तो आपको 85 प्लस करना है। बाकी जैसे AIIMS जोधपुर सेकंड नंबर पे आता है, उसमें कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। तो अगर AIIMS जोधपुर में आपको जाना है तो 82 प्लस आपको स्कोर करना होगा। बाकी जो अदर AIIMS है, जैसे कि आपका रायबरेली हुआ या पटना हुआ, जो जितने भी सारे AIIMS है, अगर उनमें AIIMS में आपको एडमिशन लेना तो 75 प्लस आप स्कोर अपना मान के चलिए। इतना स्कोर अगर आप करेंगे तो आप अपने लिए सीट है, चांसेस हैं कि आप अपने लिए कंफर्म कर सके। अब ये स्कोर आप इजीली गेन नहीं कर पाएंगे। ये मैंने ओवरऑल सभी कैटेगरी को सम्मिलित करके बताया, बाकी 2-3 मार्क्स का डिफरेंस आपको देखने को मिल सकता है रिजर्वेशन के आधार पे। जैसे एस सी एस टी में थोड़े कम स्कोर पे एडमिशन होता है, ओबीसी में और जनरल के बीच में एक या दो मार्क्स का ही रहता है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं देखने को मिलता। तो ये स्कोर आपको करना ही होगा। बाकी जो कैंडिडेट है जिनका कम स्कोर आता है, एवरेज स्कोर भी रहता है, तो मैं जो काउंसलिंग होगी उस टाइम पे मैं आपको स्ट्रेटजी बता दूंगा कि आप कम स्कोर में भी आप अपने लिए सीट है वो किस तरीके से कंफर्म कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल अभी आपको अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देना होगा, जिससे कि आप एम्स, किसी भी एम्स में अपना लिए जो सीट है वो कंफर्म कर सके। लेकिन सभी का ड्रीम होता है कि एम्स दिल्ली में उनका सिलेक्शन हो, लेकिन एम्स दिल्ली में एडमिशन लेने के लिए आपको कड़ी मेहनत करनी होगी। कड़ी मेहनत का मतलब ये है कि आपके पास में जो समय बचा है अब, तो उस समय को सही तरीके से यूटिलाइज़ करना है और सही तरीके से अपनी प्रिपरेशन करनी है, सही स्ट्रेटजी फॉलो करनी है। जो टाइम बचा है अगर सही तरीके से आप उपयोग में ले लेंगे तो डेफिनेटली आप अपने लिए सीट कंफर्म कर लेंगे। बाकी जो काफ़ी सारे कैंडिडेट है ये सोचते हैं कि जितना भी स्कोर आएगा देख लेंगे या अगले साल प्रिपरेशन करेंगे, तो इस बार आपको इतने स्कोर पे आपको एडमिशन हो रहा है, अगले साल आप ये मान के चले कि टेन टू फिफ्टीन मार्क्स आप ज़्यादा बढ़ा लीजिए, उतना मार्क्स आप अगर लेके आएंगे तो ही आप अपने लिए सिलेक्शन है वो कंफर्म कर पाएंगे। आपको बाकी जो स्टडी है काउंसलिंग के टाइम पे वो मैं आपको बता दूंगा। आप तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए और इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे भी मैं अपडेट आपको देता रहता हूँ। सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। अब आप अपनी जो स्ट्रेटजी है उसको सही तरीके से फॉलो करेंगे और सही चीज़ को पढ़ेंगे दोस्तों तो ही आप अपना सिलेक्शन ले पाएंगे। जो सभी कैंडिडेट भेड़ चाल चल रहे हैं उसी लाइन में ना चलें, क्योंकि उस लाइन में चलेंगे तो कंपटीशन आपका बढ़ता ही रहेगा। आप उतना ही स्कोर गेन कर पाएंगे जितने बाकी स्टूडेंट गेन कर पाएंगे। तो उसके लिए दोस्तों आपको Objective Questions पे फोकस करना है और साथ ही मॉक Test Paper और जनरल नॉलेज, तीनों चीज़ें आपको लास्ट टाइम में फॉलो करनी है। अच्छे से अगर आप फॉलो कर लेंगे डेफिनेटली अपने लिए सीट कंफर्म कर लेंगे, अदरवाइज आपकी सीट कोई और ले जाएगा, फिर आपको लाइफ टाइम के लिए रिग्रेट होता रहेगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों आपको ऑब्जेक्टिव बुक आपको प्रोवाइड करवा रखी है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ, अगर जिस कैंडिडेट ने इसको अच्छे से फॉलो कर लिया ऑब्जेक्टिव बुक को, डेफिनेटली मैं हंड्रेड परसेंट कहता हूं दोस्तों आपका एक भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं आएगा। अगर मैं इतनी गारंटी के साथ कह रहा हूं, क्योंकि पिछले वर्षों के अनुभव के आधार पे ही मैं चीज़ें आपको बताता हूँ, मीठी मीठी बातें नहीं करता। जो चीज़ें अच्छे से जो कैंडिडेट फॉलो करते हैं वो ऑलरेडी एडमिशन ले चुके हैं, अपना कोर्स भी कंप्लीट कर चुके हैं एम्स जैसे प्रतिष्ठित इंस्टीट्यूट में, और कंपटीशन फाइट करके वो ऑलरेडी नर्सिंग स्टाफ में या बड़ी बड़ी जॉब्स अपनी कर रहे हैं गवर्नमेंट सेक्टर में। तो आप ये ऑब्जेक्टिव बुक ज़रूर अवेल करें। बाकी आप पे डिपेंड करता है कि आप स्टडी करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते, अपना सिलेक्शन आप किस आधार पे लेना चाहते हैं वो आप पे डिपेंड करता है। मैं केवल आपको गाइड कर सकता हूँ, सजेशन दे सकता हूँ। तो ये थ्री इन वन जो e-BOOK है ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक ही जगह आपको सारी की सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। इसमें तीनों सब्जेक्ट हैं दोनों क्लासेज के, Physics, Chemistry और Biology, ये आपके 90 मार्क्स आपके कवर करेंगे और इनसे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। 90 के 90 अगर आपने इसको अच्छे से फॉलो कर लिया दोस्तों तो सारे के सारे 90 मार्क्स आपको इसी में से ही आप कवर कर सकते हैं, आपको कोई और दूसरी चीज़ रीड करने की आवश्यकता नहीं है। अब आप अपने जो कॉन्फिडेंस लेवल इंक्रीज़ करने के लिए आप मॉक Test Paper अवेल कर सकते हैं, उससे आपको ये पता चलेगा कि आपका कौन सा पार्ट या कौन सा पोर्शन आपका वीक है, तो आप उस पर फोकस कर सकते हैं। और जो जीके है जनरल नॉलेज का 10 मार्क्स का, तो इसको तो बिल्कुल भी आपको लाइटली नहीं लेना है। मैं पहले ही बता रखा हूँ, अगर किसी कैंडिडेट के 50 मार्क्स पीसीबी में Physics/Chemistry/Biology में गेन कर रहे हैं और इसमें अगर आपने 10 मार्क्स गेन कर लिए तो 60 मार्क्स हो गए आपके, और ये जो 10 मार्क्स हैं यही आपको सिलेक्शन दिलवाएंगे, ये 10 मार्क्स। तो इनको बिल्कुल भी लाइटली नहीं लेना है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके। तो आप इन तीन चीज़ों को अगर अच्छे से फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली अपने लिए आप सीट कंफर्म कर लेंगे। ऑब्जेक्टिव बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, English मीडियम के लिए भी, हिंदी मीडियम कैंडिडेट के लिए भी, क्योंकि दोनों लैंग्वेज में आपका एग्जाम होगा। और मॉक Test Paper का भी लिंक दे रखा है। और जो जीके की e-BOOK आपकी जीके, जिसमें आपका स्टैटिक जीके आता है, करंट अफेयर आता है, तो करंट अफेयर 2023 का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सारी की सारी इंक्लूड कर रखी है आपकी, तो उस e-BOOK में आपको सारी चीज़ अवेलेबल करवा रखी है। दोस्तों इतना सब कुछ आपको प्रोवाइड करवाने के बाद भी अगर आप सिलेक्शन नहीं ले पाते हैं तो उससे ज़्यादा तो मैं कुछ कर नहीं सकता। आप ये e-BOOK किस तरीके से अवेल कर सकते हैं, चाहे जीके की बुक हो, मॉक Test Paper हो या ऑब्जेक्टिव बुक हो, तीनों को अवेल करने की प्रोसेस बिल्कुल सेम है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी के लिंक दे रखे हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे ऑब्जेक्टिव बुक में इस तरीके से इंटरफेस आएगा। ये English मीडियम है, हिंदी मीडियम में डिफरेंट लिंक दे रखा है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस आएगा। बाय now पे क्लिक करना है। बाय now पे क्लिक करने के बाद में अपनी डिटेल फिल करनी है, जैसे कि name, last name, email ID. Email ID आपकी बिल्कुल एक्टिव होनी चाहिए, क्रॉस चेक जरूर कर लीजिए 2 से 3 बार। कॉन्टैक्ट डिटेल फिल करनी है, फिर रिव्यू एंड पे पे आपको क्लिक कर देना। जैसे रिव्यू एंड पे पे क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस आएगा। मेक पेमेंट पे क्लिक करना है, फिर आपका पेमेंट ऑप्शन सारे शो हो जाएंगे, जैसे क्यूआर कोड से पे कर सकते हैं, यूपीआई मेथड से मोर पेमेंट ऑप्शन पे जाके भी आप कर सकते हैं। तो सारे पेमेंट ऑप्शन दे रखे, यूपीआई पे क्लिक करेंगे तो आपके सारे जो जितने भी यूपीआई मेथड है, भीम पे या यू फ़ोन पे, गूगल पे या आपके पेटीएम, तो कोई भी चूज कर सकते हैं। पेमेंट जैसे ही कंफर्म करेंगे आपकी e-BOOK डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा, वहाँ से आप अपनी e-BOOK डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से नहीं कर पाते तो जो ईमेल आईडी आपने फिल की थी वहाँ पे भी आपको एक मेल सेंड किया जाता है, उस ईमेल पे भी आपको डाउनलोड लिंक प्राप्त होता है, वहाँ से भी आप अपनी e-BOOK को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों लास्ट टाइम बचा है, सही तरीके से यूटिलाइज कर लीजिए। बाकी आपकी इच्छा है आप किस वे में अपनी प्रिपरेशन करते हैं, किस वे में नहीं करते हैं। मैं बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको सारी चीज़ें समझा देता हूँ। जो समझने वाले होते हैं वो समझ लेते हैं, जो नहीं समझने वाले होते हैं वो बाकी ऐसे ही सोच विचार करने में टाइम वेस्ट कर देते हैं। और हर एक मिनट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये आपके पास में जो 35 टू 40 डेज़ बचे हैं ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप अपना कैरियर है इन 35 टू 40 डेज़ में डिसाइड कर सकते हैं। बाकी आपका एक बार अगर सिलेक्शन हो गया तो फिर आपकी लाइफ सेट है।
आपको फ़ीस पे नहीं करनी पड़ेगी। आप जैसे प्राइवेट कॉलेज में बी नर्सिंग या कोई भी कोर्स करते हैं तो आपको काफ़ी फ़ीस पे करनी होती है। पर ईयर की डेढ़ से दो लाख है। AIIMS में ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल नाम मात्र की फ़ीस ली जाती है। मैंने फ़ीस स्ट्रक्चर ऑलरेडी आपको अच्छे से समझा रखा है कि आपकी हॉस्टल की क्या रहेगा या आपकी जो कॉलेज फ़ीस है वो क्या आपको पे करनी रहेगी। तो जो स्टूडेंट अच्छे से वीडियोस देखते हैं उनके सारी चीज़ें समझ में आ रखी है, और जिनके समझ में नहीं आ रखी है वो हमारे चैनल पे जाके वीडियोस देख लीजिए। मैंने 2023 की प्लेलिस्ट बना रखी है, 2022 की भी है, 2021 की, 20 की, सभी की प्लेलिस्ट अवेलेबल करवा रखी है। तो सारे वीडियोज़ आप देख लीजिए प्रीवियस ईयर के भी, जिससे कि आपको एक आइडिया लग सके कि कितने मार्क्स पे हुआ था पिछले वर्ष या इस बार कितना कंपटीशन है। तो सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। और इंस्टाग्राम और टेलीग्राम आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। काउंसलिंग प्रोसेस होगी तो मैं स्टडी वहाँ पे बता दूंगा आपको। बाकी आपको सारी चीज़ें वीडियोज़ में अच्छे से समय समय पर मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।